नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप सभी पढ़ रहे होंगे क्योंकि बहुत ही कम समय बच गया है CGPSC 2021 के प्रीलिम्स के एग्ज़ाम के लिए। धीरे धीरे समय जो है वो बीतता जा रहा है और जिस तरह से समय बीतता जा रहा है उस हिसाब से मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी तैयारियां भी ज़ोर शोरों पे चल रही होंगी, क्योंकि आ, बहुत कम समय रह गया, इसलिए आपको अपनी पढ़ाई बढ़ानी ही पड़ेगी, पढ़ाई का समय, और आपको अपना जो स्पीड है वो भी बढ़ाना ही पड़ेगा। आज का जो टॉपिक है वो ये है कि जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन papers होते हैं या हाल ही में जो एग्ज़ाम्स हुए होते हैं उनके जो क्वेश्चन papers होते हैं उनका क्या महत्व है हमारे आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए। तो देखिए, जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन papers होते हैं वो एक तरह से आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए एक आईने का काम करते हैं, क्योंकि इसी एक आईने को देखकर आप ये उम्मीद लगा पाते हैं कि आने वाला जो एग्ज़ाम है वो किस तरह का होगा। तो इसलिए जो पुराने पेपर हैं उनका महत्व बहुत ही ज़्यादा होता है। इस टॉपिक पे मैं आगे कुछ बताऊं उसके पहले आ, मैं आपको ये बता दूं कि अभी भी जो मैं वीडियोस अपलोड कर रहा हूं उनमें 40% ऐसे व्यूवर्स हैं जो जिन्होंने चैनल को SCRIBE नहीं किया है। तो 40% एक बहुत ज़्यादा संख्या होती है। तो आप सभी से अनुरोध है कि चैनल को SCRIBE करिए, ये जो वीडियोस बना रहा हूँ वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि ऐसे लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए जो CGPSC की तैयारी करना चाहते हैं लेकिन उचित माध्यम और मार्गदर्शन के बिना वो अपनी तैयारी को सही दिशा नहीं दे पा रहे हैं। तो लाइक करिए, चैनल को SCRIBE करिए और वीडियोस को शेयर ज़रूर करिए। तो पुराने पेपर्स की मैं बात कर रहा था। देखिए, पुराने जो पेपर्स होते हैं उनके क्वेश्चंस को जब आप सॉल्व करने बैठेंगे, आप जब अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो पुराने पेपर को जब आप सॉल्व करने बैठेंगे, सपोज़ कि आपने छत्तीसगढ़ का इतिहास पढ़ा और उसके बाद छत्तीसगढ़ के इतिहास के पुराने पेपर्स को आप सॉल्व कर रहे हैं, तो अगर मैं एक पेपर को 100-100 क्वेश्चन में बांट दूं तो आप ये देखेंगे कि आप 50 से 60 क्वेश्चन बहुत ही ईजीली तरीके से सॉल्व कर ले जाएंगे। और उसके बाद जो 20 क्वेश्चन हैं उसमें दो ऑप्शन ऐसे होते हैं कि आप उनको एलिमिनेट करके अपना आंसर खोज लेंगे। 10 क्वेश्चन के आसपास ऐसे होते हैं कि चार में से तीन, दो, एक ऑप्शन आप एलिमिनेट कर लेंगे, थोड़ा बहुत आपको डाउट रहेगा लेकिन वो क्वेश्चन आपके दायरे में रहेगा। लेकिन 10 क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जो मान के चलिए कि वो आपके लिए बिल्कुल नए रहेंगे। तो अब आप इन 10 क्वेश्चंस का क्या करेंगे? क्या आप इन 10 क्वेश्चंस को सीधे टिक लगा के आप उस पेपर को किनारे रख देंगे कि बाद में फिर कभी आप उस पेपर को पढ़ेंगे तो इन 10 नए क्वेश्चंस को भी पढ़ेंगे? तो मेरी ये सलाह है कि ऐसा मत करिएगा। क्यों? क्योंकि अगली बार जब आप फिर ये पुराना पेपर उठाएंगे तो आपका मन शुरू से इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए करेगा और ऐसे में तो आपके पास 50-60 क्वेश्चन जो एकदम से आपको आते हैं और 20 और क्वेश्चन जो आपने थोड़ा दिमाग लगाने के बाद सॉल्व कर लिया था, तो ये 80 क्वेश्चन तो आपको कहीं ना कहीं से याद हो गए हैं और याद नहीं भी हैं तो ये आपके माइंड में स्टोर हो गए हैं। जैसे ही ये क्वेश्चन आपके नज़रों के सामने आएंगे आप उसका सही आंसर टिक लगा देंगे।
लेकिन ये जो 10 क्वेश्चन है जो आपको नहीं आते थे और आपने पहली बार इस पेपर में देखे थे, तो इनके लिए क्या करना है? इनके लिए मैं जो टेक्निक अपनाता था मैं वही आपको बताने जा रहा हूँ कि पुराने क्वेश्चन पेपर को आप संभाल के रखिए, लेकिन इन पुराने क्वेश्चन पेपर को बार-बार सॉल्व मत करिए। आप इन पेपर्स में से उन क्वेश्चंस को बस बाहर निकाल लीजिए जिन क्वेश्चंस के आंसर आपको बिल्कुल भी नहीं पता थे या जो क्वेश्चंस एकदम नए हैं। अब आप ऐसा कैसे कर पाएंगे, तो मैं आपको बताता हूँ मैं क्या करता था। आ, ये देखिए, ये मेरी एक, मैंने एक कॉपी बना ली थी और इस कॉपी में मैंने प्री के सिलेबस के अकॉर्डिंग सात नोट्स चिपका रखे थे। अब इसमें से देखिए जिस तरह से ये सात नोट्स हैं, अब कोई ऐसा एक टॉपिक आ गया जो क्वेश्चन बिल्कुल नया है। ये छत्तीसगढ़ की बात कर रहा हूँ मैं। सपोज कि जनजाति परंपराएं और त्यौहार, मैं पेपर सॉल्व कर रहा हूँ और इसका कोई एक नया क्वेश्चन मुझे मिल गया। अब एक नया क्वेश्चन मुझे मिल गया तो मैंने वो पेपर नहीं रखा, बल्कि उस पेपर से वो क्वेश्चन को निकाला और उस क्वेश्चन को यहाँ मैंने अपने एक रजिस्टर में नोट कर दिया। तो इस तरह से जब मैंने इसको नोट किया तो ये क्वेश्चन जो है मेरे पास हमेशा के लिए स्टोर हो गया। अब जैसे कि एक क्वेश्चन है, जोड़िया सोड़िया उपजाति किस जाति की है, जोड़िया सोड़िया उपजाति किस जनजाति की है। तो ये क्वेश्चन जब मैं पेपर सॉल्व कर रहा था तो मेरे लिए बिल्कुल नया था, तो यहाँ पे मैंने इसको लिख लिया, इसका आंसर है परजा। ठीक है, इसी तरह से क्वेश्चन है कौन सी जनजाति सिर्फ रायगढ़ तक सीमित है, कंध। तो ऐसे ही करके ये पूरे जो क्वेश्चंस हैं ये इसमें भरे हुए हैं। इस तरह से मैंने ये सब कुछ कर लिया था। एक क्वेश्चन है कि सवाल जवाब पर आधारित झरपट नृत्य कौन सी जनजाति करती है, इसका आंसर है बहना। तो ये जो क्वेश्चंस थे ये मेरे लिए बिल्कुल नए थे, तो मैंने इसी तरह से प्री के सिलेबस के अकॉर्डिंग ये सात स्टिकर चिपकाए और जिस त-, जब भी मेरे को पेपर में कोई नया क्वेश्चन मिलता था तो मैं इस रजिस्टर में उसको स्टोर कर लेता था और बजाय पूरा वो सौ क्वेश्चन दोबारा सॉल्व करने के मैं उन क्वेश्चन का रिवीजन करता था जो मेरे लिए नए थे। इससे मेरे समय की भी बचत होती थी और नए क्वेश्चन भी मुझे मिलते थे। इसी तरह से मैंने भारत के जीएस के लिए भी रजिस्टर बना रखा था और प्री के सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको भी सात अलग-अलग पार्ट में मैंने डिवाइड कर लिया था। ये एक मैंने रजिस्टर बनाया और छोटे-छोटे अंतराल पे बीस-बीस तीस-तीस पेज का गैप देके मैंने यहाँ पे स्टिकर्स लगा लिए। जब भी मुझे कोई नया क्वेश्चन मिलता था मैं इसमें इसको इंक्लूड कर लेता था। तो इस तरह से मेरा अपना खुद का एक क्वेश्चन बैंक तैयार हो गया था और इस क्वेश्चन बैंक के ज़रिए मेरी प्रिपरेशन कहीं ज़्यादा बेटर हो गई थी। अब देखिए, इस तरह से मैं क्यों आपको कह रहा हूं कि आप अलग-अलग बांट के इसको करिए। अगर आप एक रजिस्टर बनाएंगे और आप रैंडमली सारे क्वेश्चंस को नोट करते जाएंगे तो आपको ये पता नहीं रहेगा कि कौन सा क्वेश्चन हिस्ट्री का है, कौन सा जियोग्राफी का है, कौन सा इकोनॉमिक्स का है। लेकिन इस तरह से जब आप टैग लगाकर हिस्ट्री, जियोग्राफी, इकोनॉमी ऐसे टैग लगाकर रखेंगे और जब आपके नज़रों के सामने हिस्ट्री का क्वेश्चन नया आएगा जिसे आप सॉल्व नहीं कर पाए हैं तो आप इस हिस्ट्री वाले पोर्शन में ही उसको लिख लेंगे।
अगली बार जब आप हिस्ट्री को रिवाइज कर रहे होंगे और रिवाइज करने के बाद जब हिस्ट्री के क्वेश्चन सॉल्व करने बैठेंगे तो आप बस हिस्ट्री वाला टैग खोलिए और हिस्ट्री के नए क्वेश्चन जो आपके नज़रों के सामने आए हैं आप उन पे एक बार मंथन कर लीजिए। तो इस तरह से आपका एक जो पोर्शन है वो कंप्लीट होता चला जाएगा। तो ये छत्तीसगढ़ और जीएस दोनों के लिए है। नए क्वेश्चंस जो पुराने पेपर्स में आए हैं उनको बिल्कुल जो है मत छोड़िए, उनको अलग से रखिए ही। और अभी जो पिछले 2-3 एग्ज़ाम हुए हैं उनको ट्रेंड आप देखेंगे तो अब स्टैटिक जीएस का पोर्शन काफ़ी कम आ रहा है, वन लाइनर आंसर्स कम आ रहे हैं। एक क्वेश्चन दे दे रहा है और उनके 3 से 4 कूट दे दे रहे हैं और उन कूट को मिलाने के बाद ही आप अपना आंसर निकाल पा रहे हैं। तो इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि अब आपको ज़्यादा डीप पढ़ाई करनी है, आपको किसी भी विषय के तह तक जाना है, सिर्फ ऊपर ऊपर के क्वेश्चन ही आपको याद नहीं करने हैं। तो ऐसे में जब आप अपनी पढ़ाई करेंगे, इस तरह से क्वेश्चंस को निकाल के करेंगे तो आपका प्रीलिम्स कहीं ज़्यादा बेटर होगा और आप खुद भी अपने आप में ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील करेंगे, क्योंकि आपने पुराने पेपर तो सॉल्व किए ही, जो क्वेश्चन आपको आ रहे हैं उन्हें ज़्यादा रिवाइज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो आपको याद हैं। जो नए क्वेश्चन है उसके लिए आप ज़्यादा समय न दे के सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को रिवाइज कर रहे हैं, उन्हीं प्रश्नों को याद कर रहे हैं, तो वो आपके लिए समय की बचत के साथ-साथ आपके ज्ञान को भी बढ़ा रहा है। अब एक उप-, एक, अ, और बताता हूँ कि आप इस रजिस्टर का यूज़ कैसे कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं वर्किंग हैं, ठीक है, तो वो जैसे ट्रैवल कर रहे हैं, सपोज़ कि बहुत सारे लोग रायपुर में हैं, नया रायपुर में मंत्रालय में वो जॉब करते हैं, सचिवालय में जॉब करते हैं, वो बस से सफ़र करते हैं, तकरीबन 1 घंटे के आसपास बस में लगता है। आप इस रजिस्टर को लेकर बैठ जाइए और पन्ने को पलटते रहिए, तो आप इस तरह से चलते फिरते उन क्वेश्चंस पर नज़र डाल सकते हैं। अगर आप घर पर हैं, हॉस्टल में हैं, लाइब्रेरी में हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो लंच के टाइम जब आप खाना खा रहे हैं तो सामने इसको रख लीजिए, पन्नों को पलटते रहिए। तो इस तरह से ये बार-बार आपके नज़रों के सामने से गुजरते रहेंगे और आपका ये जो पोर्शन है वो तैयार होता रहेगा। तो ये तो पुराने पेपर्स की बात कर रहा हूँ मैं। इसी तरह से अगर आप कोई, आ, सॉल्व पेपर जो है वो देख रहे हैं या अनसॉल्व देख रहे हैं, सपोज कि लूसेंट का अनसॉल्व जो है उससे आप हिस्ट्री का पोर्शन सॉल्व कर रहे हैं और उसमें आपको कोई नया क्वेश्चन मिल रहा है, तो बजाय उस मोटी बुक को बार-बार पलटने के आप उन 4-5 क्वेश्चन को ऐसे ही रजिस्टर में नोट डाउन कर लीजिए। तो इस तरह से जब आप क्वेश्चन को नोट डाउन कर लेंगे तो आपका समय बचेगा और आपको उन मोटी किताबों को पढ़ने से आपका छुटकारा मिल जाएगा। और आप देखेंगे कि आपका खुद का ये जो क्वेश्चन बैंक आप तैयार कर रहे हैं वो आपके एग्जाम में आपको बाकी लोगों से कहीं ज़्यादा आगे लेकर जाएगा और आपकी तैयारी पहले से बेटर होगी, ये आप खुद में फील करेंगे। क्योंकि नए प्रश्न जब हमारे सामने आते हैं और हम पहली बार में उसका आंसर नहीं दे पाते हैं और वही क्वेश्चन कहीं एग्जाम में आ गया और हमने उसको रिवाइज नहीं किया और बाद में हमको सिर्फ पछताने को मिलेगा कि ये क्वेश्चन को मैंने अच्छे से रिवाइज क्यों नहीं किया। इसलिए जो भी पेपर हो चुके हैं, हाल ही में जो पेपर हुए हैं, उनके सभी क्वेश्चंस आपको पता होने चाहिए, उनके सभी आंसर्स आपको पता होने चाहिए।
अभी देखिए वेटनरी एग्ज़ाम हुआ, उसके बाद एसीएफ का एग्ज़ाम हुआ, अ, अभी फिर आपका एडीपीओ का एग्ज़ाम है। हर एक एग्ज़ाम में जीएस का पोर्शन है, छत्तीसगढ़ का भी जीएस है और भारत का भी जीएस है। तो आप इन पोर्शंस को ज़रूर देखिए, भले ही वो किसी भी स्पेशलिटी का पेपर हो। इससे क्या होगा कि आपका जो जीएस का पोर्शन है वो अच्छा होता जाएगा और आप अच्छा स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि आपको मालूम है कि प्रीलिम्स में जीएस ही मेरिट बनाता है और जो आपका सीसेट का पेपर है वो सिर्फ क्वालिफाइंग है। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। कुछ इस तरह की Strategy, कुछ इस तरह की चीज़ों को आप फॉलो करिए, क्योंकि अभी भी काफ़ी समय है प्रीलिम्स में, आप चाहें तो अपनी तैयारी को और धार दे सकते हैं। और अब तक आप जितनी पढ़ाई करते रहे थे, अब आप अपने समय को बढ़ाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि प्रीलिम्स ही मेन है। प्रीलिम्स क्लियर होंगे तो ही आप मेंस लिख पाएंगे। फिर मिलूंगा कुछ इसी तरह के नए टॉपिक को लेकर, ताकि आपकी पढ़ाई और बेहतर हो सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। Thank you.